इस वीडियो में आज हम सेक्शन एक्सरसाइज 2.3 सॉल्व करेंगे, जो कि Word Core सर्टिफिकेशन के चैप्टर 2 की लास्ट एक्सरसाइज है। इसको करने के लिए चलते हैं अपने पहले प्रोजेक्ट की तरफ। इसको करने के लिए हमें एक्सरसाइज फोल्डर में 2-3 डॉक्यूमेंट ओपन कर लेना है। डॉक्यूमेंट ओपन करने के लिए हम अपने एक्सरसाइज फोल्डर में जाते हैं, चैप्टर 2 में जाएंगे और यहाँ पे 2-3 वर्ड डॉक्यूमेंट मौजूद है। इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो ये डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। इसके ओपन होने के बाद अब हमने इस पे जो टास्क करने हैं, पहला टास्क ये है कि on the first page insert a page break before the process heading. अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पहला जो पेज है इसमें आपको ये प्रोसेस की एक हेडिंग नज़र आ रही है। यहाँ पे हमने पेज ब्रेक इंसर्ट करना है, यानी इसके नीचे का जितना भी कंटेंट है वो अगले पेज पे चला जाएगा। तो उसके लिए मैं यहाँ इंसर्ट पे क्लिक करूँगा, पेजेस पे जाएंगे और यहाँ पे पेज ब्रेक का ऑप्शन है। जैसे मैंने इस पे क्लिक किया तो यहाँ पे पेज ब्रेक होके अगला जितना भी कंटेंट है वो नेक्स्ट पेज पे आ गया। तो ये था हमारा टास्क 1। अगर आप इसको थोड़ा सा जूम आउट करके देखना चाहें भी देख सकते हैं। अब मैं वापस इसको 100% पे ले आता हूँ। अब बात करते हैं टास्क 2 पे। In the pre plan project section हमारे पास एक सेक्शन है जिसका नाम है pre plan project. Select the heading, the paragraph and the list items. उसकी आपने हेडिंग, पैराग्राफ और लिस्ट आइटम सेलेक्ट कर लेने हैं और format each of the selected paragraph to stay on the same page as the paragraph that follows it, keep all the lines of the paragraph together. अब आप देख लेते हैं कि यहाँ पे हमें ये किस हेडिंग की बात कर रहा है। प्री प्लान प्रोजेक्ट की अगर देखा जाए तो वो यहाँ पे है। इसका कुछ हिस्सा इस पेज पे आ रहा है और बाकी हिस्सा दूसरे पेज पे आ रहा है। तो हम इस पूरी हेडिंग को, इस पूरे पैराग्राफ को और जितने भी इनके लिस्ट आइटम्स हैं इन तमाम को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और ये यहाँ तक सेलेक्ट हो गया। अब आपने क्या करना है कि होम पे जाना है और यहाँ से पैराग्राफ की सेटिंग में लाइन एंड पेज ब्रेक पे आ जाना है। पेजिनेशन में हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं कीप लाइंस टुगेदर और विडो ऑर्फन कंट्रोल को हम ऑन कर देते हैं। इससे ये होगा कि पूरे के पूरा कंटेंट एक ही पेज के ऊपर आ जाएगा। ओके के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। अब आप देखें कि यहाँ पे आपके पास प्री प्लान प्रोजेक्ट एक ही पेज पे आपको नजर आ रहा है। तो ये था हमारा टास्क नंबर 2। टास्क 3 में हमने क्या करना है, select the questions for team leader and questions for department reps heading and the list that follow them. हमने ये तमाम क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेने हैं और फिर इन तमाम सिलेक्शन की फॉर्मेटिंग करनी है 2 कॉलम्स में इक्वल विड्थ के साथ। तो अगर देखा जाए तो हमारे पास ये कुछ टीम लीडर्स के क्वेश्चंस हैं जो कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पे एक काम ये करें कि यहाँ पे मैं एक न्यू पेज इंसर्ट कर देता हूँ। तो अब ये हमारे पास एक अच्छा पेज बन गया है जहाँ पे हम फॉर्मेटिंग आसानी के साथ कर पाएंगे। यहाँ से मैं टीम लीडर्स के सारे क्वेश्चंस निकाल लेता हूँ और इसको मैंने यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पे आके हम इसको पेस्ट कर देते हैं। तो ये तमाम क्वेश्चंस हैं जो कि टीम लीडर्स के हवाले से हैं और इसके साथ ही हम यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि हमारे डिपार्टमेंट रेप के पास हैं इसी डॉक्यूमेंट के अंदर, जो कि यहाँ पे हैं। इनको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और अपने उस ब्लैंक एरिया पे जाके हम इसको यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो आप देखें कि यहाँ पे हमारे पास कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो टीम लीडर्स के हैं और कुछ हमने डिपार्टमेंट रेप से लिए हैं। बल्कि मैं थोड़ा सा इसको नीचे कॉपी करता हूँ ताकि ये हमारे लिए, बल्कि यहाँ पे हम लिख लेते हैं क्वेश्चंस फ्रॉम डिपार्टमेंट और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पे हम लिख देंगे क्वेश्चंस फ्रॉम टीम लीडर्स। अब अगर आप देखें इसका स्टाइल, अगर आप देखें पहली जो हमारे पास हेडिंग आ रही है इसका हेडिंग टू स्टाइल है, तो इसको भी हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं और इसका भी हम स्टाइल हेडिंग टू रख देते हैं। तो दोनों क्वेश्चंस आपके सामने हैं। अब इस कंप्लीट दोनों इस पूरे जो हमारे पास टेक्स्ट आ रहा है इस टेक्स्ट को अगर मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँ और लेआउट पे जाके हम कॉलम्स पे क्लिक करके इनको अगर हम टू कॉलम्स में डिवाइड कर दें तो ये देखें क्वेश्चंस फ्रॉम टीम लीडर एक साथ आ रहा है और क्वेश्चन फ्रॉम डिपार्टमेंट दूसरी तरफ आ रहा है। यही हमें कहा गया था कि दोनों क्वेश्चंस का एक तरह से कंपैरिजन हो जाए। Select the questions for team leaders and department. Format the selection in two columns of equal width. हमने इक्वल विड्थ के दो कॉलम बना ले, लेने हैं और इनकी स्पेस हमने सेट करनी है 0.3 और दोनों कॉलम्स के दरमियान वर्टिकल लाइन ऐड करनी है। तो कॉलम्स की मजीद सेटिंग्स के लिए यहाँ पे मैं मोर कॉलम्स पे जाऊँगा। ये है कॉलम की विड्थ जो कि 2 इंचेस है, स्पेसिंग 0.5 इंच की है। टू कॉलम्स को सेलेक्ट किया गया है और अगर मैं इनके दरमियान वर्टिकल लाइन ऐड कर दूंगा तो उनके दरमियान वर्टिकल लाइन आ जाएगी। लेकिन हमें कहा गया है कि स्पेस जो रखनी है वो 0.3 इंचेस की रखनी है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे स्पेसिंग कर देंगे 0.3 इंचेस। ओके पे मैं क्लिक करता हूँ। अब, अब आप देखें कि ये हमारा फॉर्मेटिंग यहाँ पे आके कंप्लीट हो चुकी है।
तो ये हमारा टास्क थ्री कंप्लीट हो गया है। टास्क फोर में हमने कॉलम ब्रेक ऐड करनी है questions for department heading so that each list in its own column. तो ये ऑलरेडी हमारा हो चुका है कि हर लिस्ट जो है वो अपने ही कॉलम में आ रही है, क्योंकि हमने स्टार्ट में ही दोनों को हेडिंग्स दे दी थी। और उसके बाद टास्क फाइव में आपने बैक स्टेज व्यू में जाके प्रिंट पेज पे अपने इस डॉक्यूमेंट को व्यू करना है ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि आप सही काम किया है आपने या नहीं। तो आपको अंदाज़ा हो रहा है कि इस तरह से ये प्रिंट होगा। तो इस तरह से आप तमाम पूरे डॉक्यूमेंट का यहाँ पे ओवरव्यू देख सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट कैसे प्रिंट होगा। तो ये था हमारा टास्क नंबर फाइव। तो इस वीडियो के अंदर आज हमने सेक्शन एक्सरसाइज 2.3 के हवाले से जो जितने भी प्रोजेक्ट्स और टास्क थे वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं।